पहला सवाल नाकपुर से शुभम पूछना चाहते हैं शुभम जी नमस्कार सवाल पूछिए साथ अलो जे शुभम बताईए हाँ मेरे पस हैथवे के बेटी होल्डिंग थे ही 9000 शेर के अब उसे के जाना तरह भी रुखना चाहिए और टार्गे तभी आना बाठी है इसमें वहीं कुछ नादर में कॉपस है जी राजे जी हैथवे केबल एंडेटा कॉम नौजाज शेर इन उन्निस पचासी पिले एकिस अठासी पे चल रहा है क्या राय बंतीस में प्रॉफिट बन रहा है थोड़ा सा ले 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 या भी रुके आई तिंग दिखिए निरजी हैथवे का जो टागेट है यह एक तो सबसे बड़ी बात है यह थोड़ा सा लगाड स्टॉक है और बड़ी मशक्कत के बाद इसने अपने टूहंडेट डियमे को सपोर्ट जो है उसको होल्ड किया और जो प्राइस पैटन है यही यही दर्शाता है कि 21 के 21 रुपे के ऊपर इसमें मुह आएगा और यह मुह कहां तक आएगा तो मुझे लगता है करीबन 24 से 25 तक का मुह हैथवे में आना चाहिए थोड़ा सा आपको टाइन देना पड़ेगा तो यह फास्ट मोर है लेकिन कंसुलिडेशन में है तो 21 के ऊपर 21 रुपे के ऊपर कंसुलिडेट कर रहा है तो आप बने रहे आपका जो स्टॉप लास होगा रहेगा 20 रुपे का तो थोड दिक्षिद जी नमस्कार सवाल पूछिए सब नमस्कार सब जी सब मेरे पास में जेके पेपर है जी कंटिन्यू करिये दिक्षिद जी अ कि शैद कट गया उनका लाइन कट गए लिगा सवाल यह जेके पेपर 370 क्या करना चाहिए राजेश जी 200 शेर है 370 के भाव मैं आई तिंग उन्हें होल्ड रखना चाहिए इसका दिखे रेजिस्टन्स जो है वह 380 के आसपास है 335 ओके जेके पेपर इनको प्राइस जहों रखा है तो के चलिए लेवल्स द्याद रखिएगा दिक्षिजी अगर आप अभी विशो से जूड़े गूमाई देख रहें तो अगले सवाले वडूद्रा से नरुत्म का नरुत्म जी नमसकार पूछे सवाल सर नमसकार नमसका ट्रैकर रख सकता हूं और अभी नया माल एज़ाम में अभी का दाम में खरिच सकता हूं नहीं खरेशकता हूं दो एवरेज करने के लिए राजय जी आईटी पे कॉंट्राकॉल के आपके इन्फोसिस पे भी है क्या हलाकि इनका प्राइस काफी ऊपर का है और भी खरीदना चाहते हैं यह वाला माल आई तिंग यह लेवल सही होगा निरजी देखे अगर आप वीकली चार देखते हैं तो हम जो ट्रेंड की बात करते हैं तो देखें अप्रेंड में जब कोई काउंटर अपने नेकलाइन के ऊपर याने ट्रेंड के ऊपर आके खड़ा होता है तो वो उसके लिए एक बाइब इस लेवल आप 1474 1480 यह वीकली चार्ट पर एक बहुत बड़ा सपोर्ट है हाला कि यहां पर से थोड़ी बहुत लिक्विडिशन होते हैं तो यह जो एग्रेसिव शॉट है यहां पर बनते रहेंगे लेकिन इवेंचुली यह कटेगा मुझे लगता है जितना शॉट है इस सब्सक्राइब करें पहला रिजस्ट होगा 1550 वह निकल जाए तो 1600 के बार चला जाए तो और खरीदारी इसमें की जा सकती है इसको लिया सकता आजा एक सवाल रोहित का है यह 147 यह इन्होंने मान्नेवर के यानि वेदान फैशन्स के खरीदें है 966 रुपे पर इनको ऐसा लगता है कि इसकी जो लोवर साइड है वो लिम्टेड है 900 रुपे तक उससे नीचे नहीं जाएगा और यह उम्मीद लगा रहे हैं कि यह इस साल 1300 रुपे का भाव देखीगा क्या इनका व्यू सही है और साथ यह स्टॉक गिरा क्यों इतना लेकिन चार्ट पर तो इतना कह सकते कि इसमें जितना करेक्शन होना चाहिए था जितना वीकनेस था वह हो चुका है और देखे ऐसे कॉंट्रा अनलिस्ट मुझे लगता है कि यह स्टिस अगूड लेवल टो इंटर अगर आप बीटली चार्ट देखे तो पॉजिटिव डि टरिटरी में और जो प्रोजेक्शन है उसका जो टागेट है मेरा वह रहेगा 1150 का तो देखे 1150 के टागेट के लिए आप इसे बाय कर सकते हैं इसके लिए आपको वक्त लगेगा एक 4-6 मन का लेकिन यस दिस इस लेवल जहां पर आपको एक्कुमेलेशन करना है ना कि फ्र आप यहां पर स्टॉप लॉस प्लेश करें तो अगर हम पोजिशनल व्यू लेते हैं तो आप्विशली हमें बड़ी रेंज पर ध्यान दे रखने पड़ेगा तो एक्कुमेलेशन इस बेटर स्ट्राटेजी ओके इस बीच मार्च की सर्विसेस पीम आई है 60.3 से बढ़कर 61.2 बहुत ही जबरदस है कल मैनुफेक्चरिंग पीम आई पर सो थी उसमें भी बहुत तेजी थी और अब आपके सामने सर्विसेस पीम आई भी है यह भी काफी बढ़की आई है मन्तों मन्त यानि मार्च में 61.2 हो गई है जो कि बहुत बहुत ही स्ट्रॉंग माना जाएग एकॉनमी में अगर दोनों वाले जो दो बड़े हिस्से होते हैं एक मैनुफेक्चरिंग का एक सर्विसेस का दोनों में अगर पर्चेज मेनेजर इंडेक्स काफी साथ से उपर चल रहा है तो यह दिखाता है कि इस एकॉनमी में बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ है बहुत आपकरूं इसको हौ ultras राजाई है यहा वर्मी में अरे लोग आख हुं भुथ ले लिया अपने तरो फोड़ र ले लिया अ एक अठा लिया था कि इसने एक ज्ट्रें कर राधारे मास्टी बढ़ने एने हैं एक ज्ट्र में उट्षा बेरा मीं चल ट्चीन चल आफ़ आप मुझे आपका पैसा दे तो मेरा पैसा पूरा ले तो यह तो यह थोड़ी सी दिक्कत वाली बात होती है और देखिए यहां पर क्लियर वर्डिक्ट था थर्टी थर्टी टू में कि दसे टाइम चला भी अच्छा आठ रुपए दस रुपए से लेकर तो मुझे लगता है कि कहीं न कहीं यहां पर जितना होना था वह हो चुका अगर मैं सहीं हूं तो करन्ट लवल से पूल बैक मिलेगा सिर्फ 28 रुपए तो यह पूल बैक के लिए अगर आपका प्ले होगा जहां पर आपको एक्जेट लेना है तो फिर ठीक है तो यह 28 तक का पूल बैक मिलेगा अगर अगर वक्त थोड़ा सा वेट करना चाहिए तो 24 का स्टॉप लॉस रखे लेकिन काउंटर में मुझे लगता है कि उतनी स्ट अगर प्लेग तो निकल जाए नहीं चलेगा उतना निराजी अगर अठाट विए अठाट विए बहुत दुखसान कर देंगा चाहँ पचाट पचाट बचाट साड़ अगर लेकिन आपको लगता है निराजी आप भी तो ने हम तो चार्ट देखी निए अगर तो चार्ट बहुत खीचा तो तीस तक जाएगा निकल जाएंगे और किया करेंगे अचा एक मडिस में रुको ना राजे जी इसमें क्या ना बहुत साथा लोग ट्रेड करके पषिसा बनाते भी है तो इसकी कोई रेंज है क्या कि यहां तक गिरे तो लेना चाहिए फिर यहां तक चले तो बेचना यह से कई इस रोड़ करो तो पेसा बनता है अगर आप इसका मन्तली चार्ट देखते हो तो तो आप तो clarity मिलता है कि देश से दना वाड़ चार्ट उसके आप weekly चार्ट पर आते हो तो weekly चार्ट पर इसका जो सपोर्ट बनता है निरजी वह करीबन 20 रूपे के सबस्सें 20ATOR तीस पईसे और वीश रूपए दियुक्त इस एक बनाओं वह करिवेंड च्रीजि बनाऊगा सब्सक्राइब हुआ ह auditor कि वी इसकी इस कि अगर इस R歌 के था शोड़ा जाता और इस रींज को पर इसके करता है थोड़ा कन्विक्शन मेरा इसमें कम रहता है और इसलिए मैं इसमें हमेशा वर्ड की ही सलाह देता हूं तो अच्छा चलता है 28.39 तक कि अगर पहुंचे तो आप एक बार फिर से हम लोग इस फोन करिएगा अगर मालो लग रहा है कि नहीं अब यहां से एक बार और जटका देगा तो आप फिर वहां निकलिएगा अगर लगता नहीं तो वहां पर निकल जेएगा चुकि बड़ी पोजिशन है आपके ठाजा शेर आपने जटके विली थोड़ा-थोड़ा करके लिया करिए तो एवरेज सही हो जाता है अगला सवाल है निर्मल जी का निर्मल सेट कानपूर सिटी निर्वर जी नमसकार नमसकार निर्मल ली बताईये थर बॉस हमाँ पास वो है आयरेशी हम उसको चाहते हैं अप्टू टू वंडेड दो सो रुपय तक बेचना आट सो सेर है और एरेडा है इरेडा हमापस 100 है, उसका रेठ हमारा है, उसका रेठ हमने दिया हुए वाटसेप पर तीन शेयर है, तीनों के दिया हुए पॉच्छा हो गया आपका इरेफसी में, तो अभी तो चार गुना करना क्यों चाहते हैं, यार में नीर जी, ये सवाब की दुआए है, ठीक है, तीन पर शेयर अटिक बचला कर शेयर का फायदा और आएरेफसी में, ऑर इरेडा इरेडा इतने भी लिया था जे येक्टे बिचते पर लिया था, इकसो गाड़ कर आड़े हैं, पर ले लेदे जी बेचा, अगा रेट के बिचत बचला है नहीं, तो बेचा है सो रोपर ने, पे 200 रुपए IRFC मेरे दिमाग में कुछ अलगी चल बहुत है देखिए IRFC का अगर चार्ट है तो 140 का इसका सपोर्ट बनता है अगला जो दूसरा वाला इनका है एक 134 पर खरीदा इन्होंने लास्टाइम भी जब हमारी बात हुई थी निरजी तो यह 135-140 की रेंज में था तब भी हमने होल्ड की सला देती और उसका एक पहला रिजिस्टन्स था करेबं 160 का जो हमने डिसकस किया था आज मुझे लगता है है जिस तरह से 160 के ऊपर ट्रेड हो रहा है पूरे चांसे से 185 तक जाए 181 85 तो आइटिक इरिडा में जो पोदिशने उसमें आप बने रहे स्टॉप लॉस होगा 155 का एक सबस्क्राइब बेचना है वहां रुकना है अज नहीं मुझे लगता है रुकना है क्योंकि दिखें यहां पर देखें वीजिशाट है वह बहुत आप कह सकते के प्रॉमिसिंग चार्ट है स्ट्रॉंग चार्ट है तो अब्विशन होता है स्ट्रॉंग बेच बन रहा है तो इस बेच से यह पल्टा है तो मुझे लगता है प्रॉबैबली यह दोसों को एक बार के लिए फिर रेटेस्ट करेगा तो फॉर मी इट्स अ गूट स्टॉक यू कैन भाई यू कन होड़ सेटी जी के पस टाइम ही टाइम है ना सेटी जी तैंक्स राजेज जी थैंक्स राजेज जी थैंक्श राजेजी थैंक्ष नीर्जी आपको भी धन्यवाद बस टाइम देविजी इसको बड़ी आत पैसा बने का आपका आर यह दो तो अपर है देख एख गा यह लिए बदा दिया हूँ कित्रे भाव पे लिया है रही ने झाल बता दिया है वो मैंने देख लिया है ठीक है तो यह प्रेंक में भी इपलाई होता है जो उनके लिए बता आया था तरह बहुत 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 शुक्रिया निरमल जी अगला सवाल है रमेश कुमार का मंडी से रमेश जी नमस्कार पूछे सर रमेश जी पड़ फोन लगा फोन तब तक दूसरे अधा अविनाश कुमार जी पूछ रहे हैं अडानी पावर सब्सक्राइब देंगे बताइए क्या करना चाहिए देखें निरजी मुझे लगता है कि पावर स्टॉक इंजनरला कोई भी पावर स्टॉक तो यहां पर एक अच्छी कैसे रालिया अलड़ी हो चुकी है तो यहां पर वो रिवार्ड आपको अफर नहीं होता अड़ लेवल तो अगर कोई सोचे कि मैं अडानी पावर ले लूँगा यह इस भाव पे तो थोड़े सा मुझे लगता है कि लेट है थोड़ी रिस्क जादा है लेकिन फिर भी देखें मेरे हिसाब से अग अगर आपने बहुत ही छोटे समय के लिए लिया है तो आप एक स्ट्रिक स्टॉप लॉस रखे 620 का 620 के स्टॉप लॉस के साथ बने रहे 680 का इसका रेजिस्टन्स होगा यह आप कह सकते कि टागेट होगा यह फिबोना की टागेट है तो फॉर मी स्विंग ट्रेड आप इसमेले पोडिशनल के लिए अच्छा खासा डिप मेले तब ही जाके एंटर के लिए ओके फिबोनासी के हिसाब से 680 जा सकता है लेकर स्टॉप लॉस लगईएगा जाकिर हुसैन अलवर राज्थान से जाकिर बताईए क्या सवाल तो मैं इसके बारे में जाना का तो ओरियंट सीमेंट डियर सो आज जी राकेश जी हाजी 208 रुपे पर देखे उन्होंने 208 पर लिया है निरजी 210 इसका 200 डियम है इसमें करेक्शन हुआ था वह 290-300 से शुरू हुआ 190 तक तो इतना स्टीप करेक्शन के बाद मुझे लगता है जिस तरह से यहां पर परफॉर्म कर रहे हैं इसके साथ एक टेल्विंड होता है तो सब चल रहा है तो यह भी चलेगा तो कहां तक जाएगा मेरे ही साब से पहला रेजिस्टेंस हैंगा 235 235 का लेवल निकलेगा तो निरा जी मुझे लगता है कम से कम 250-260 तक की जगा बन रही है तो यह लेवल बढ़िया है 210 जो कि इसका 200 डियमा है according to that 200 हम stop loss maintain करेंगे और इस buying को continue रखेंगे ओके एक सवाल आशी शिवास्तों को लेते हैं पीएफसी के सौ शेयर है 423 के भावव पर एक मेने का नजरिया सिर्फ एक मेने का देखिए पीएफसी आरी सी मैंने का ना कि निरे जी एक ट्रेडर के एक एक फेवरिट स्टॉक्स है पीएफसी की पर्टिकुलर्ली बात करें तो मुझे लगता है 400 इसके लिए इंपॉर्टन सपोर्ट है सपोर्ट बेस बन रहा है जहां पर आप कह सकते कि डाइ अबाव 400 तो आपका स्टॉफ लॉस आप 400 के नीचे रख दे कुल्दीम का सवाल सुनिया इन्होंने HDFC बैंक को 1440 में 1440 में 1440 में बेज दिया कैश में एक लॉट और तीन लॉट फीचर में अपरेल फीचर 1444 में कब स्कॉर आफ करना है और कब वापस करना है देखे मुझा लगता है कि उन्हें आज जो मुह मिला आज का मुह HDFC बैंक में आप कह सकते कि एक पड़ाव था जितना जितना मुझे याद है निरजी हमने हर लेवल पे 420-440 हर लेवल पे HDFC बैंक इस बाइज यही रेकमेंडेशन दिया अभी यह जो बाइज का तक जाना चाहिए कोई चीज कोई भी एक पड़ाव पर आके थोड़ी रूख सकती है तो यह जो 1530-1535 यह इसका 200 डिम है तो एक बार के लिए यहां पर प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है कूल आप हो सकता है तो यह लेवल जो है यह स्विंग ट्रेडर का एक प्रॉफिट बुकिंग जोन है ओके अचा एक निरभत वारी NTPC खरीदना चाहते हैं किस लेवल पर खरीदें लॉंग टर्म के लिए देखें अगर आपको NTPC बाय करना है तो मुझे लगता है आपको कम से कम 340-330 इस रेंज तक वेट करना पड़ेगा फिलाल आप देखें कि NTPC में एक मोमेंटम चालो है एक रैली शुरूए शॉट कवरिंग थी इनिशली बाद में शॉट कवरिंग वाली टर्न हुई जहां पर लॉंग एडिक्शन होते गए तो यह जो रैली चलो है यह अपने एक इंपोर्टन पड़ाव पर है जो चैनल क बहुत कम लगते हैं प्रुबैबली एक डिप मिलेगा 340 तक जहां पर आपको NTPC में रिएंट्री ऑपॉर्चिनिटी मिल जाएगी 340 आयत तब खरी दियेगा विरेंदर कुमार उन्नाओ से विरेंद जी नमस्कार नमस्ते नमस्ते वाईदा निराजी नमस्कार राजेज जी को नमस्कार सर यह SBI बैंक के मेरे पास 100 सेर थे और 567 के रेट में तो इतमें मैं प्राफिट का बुक करूं और दूसरी सला मुझे यह चाहिए थी कि मैंने कल सुनाटा के लिए लिखा था लेकिन वो तो मैंने कल बेस दिये दूसरा मैं 50,000 रुप और इंवेस्ट करना चाहता हूं तो कहां पर इंवेस्ट करूं जो प्राफिट के बिल होगा हमारे लिए कितने समय के लिए कि अधिन वही बद दो तीन महीने के लिए में प्राफिट बुक कर लेता हूं सभी सेरो में करीब करीब यह जिसको मैं थोड़े दिल बेट किया मैं करीब ताल बर करीब दूसर रुपए जी जी सर रभी वही मैं पूछना जाता हूं इसको अभी कप्ता का और रुकूं को के पूछते हैं राजे जी पैसा तो बन रहा है इस ब्याइए में और रुके यह बेच के प्रॉफिट करें अंदर दिखें निरजी इट साउंड की हीजए शॉट्टम इन्वेस्टर की एक 10-20 परसंट का रिटन आ गया तो मैं निकल गया तो इस ब्याइए का दिखें व करें लेवल्स की तो 750 के उपर मुझे लगता है इस ब्याइप और सामने रेजिस्टनस बनता है करीबन 800 का 790-800 मुझे लगता है अगर आपने शॉट्टम के हिसाब से लिया है एक मैने के हिसाब से तो इस लेवल के आसपस आप पॉफिट बुकिंग करें आपका जो सेकंड सवाल था कि मैं क्या बाय करूं तो देखिए मेरे हिसाब से आप बंधन बैंक को बाय कर सकते हैं मैं पिछले मुझे लगता है तीन चार ट्रेडिंग सेशन से मैं यह कर रहा हूं कि सिटी उनियन बैंक और बैंक एयू स्मॉल बैंक और बंदन बैंक यह चारों स्टॉक इन्वेस्टर है तो बंदन बैंक बाय करें स्टॉप लॉस होगा एक सो नंबे का ओके विरेंजी एक सो नंबे और दो सो बीस हां जी वंदन बैंक लगा सकते 50,000 रुपे शॉट टर्म के लिए और SBI में प्रॉफिट लेना समझदारी है अच्छा परिशा था बनाई चुक राजेश जी यह बताओ आप बहुत सारे बैंकों की बात कर रहो ए यू स्मॉल फिनांस बैंक में भी कुछ बंता है क्या पांच पर सिंट ऊपर है आज निरा जी यह हमारा मंदे से बाइकॉल है तो आज देचनेवा लाए क्या आप इसमें बने रहे इसका आज का लेकिन इविंचुली यह 680 तक जाएगा तो एउ स्मॉल फाइनांस बैंक जो के एक कॉंट्रा भाय था अभी भी होल्ड है 600 के उपर इसका बायस पॉजिटिव होगा हर डिप बाइंग होगी हर डिप बाइंग है एउ बैंक में राजेश जी बहुत बहुत शुक्रिया जो